नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूँ सब लोग ठीक ठाक हो और आपके साथ आपका बर्ड्स भी ठीक ठाक है। मैं अभिषेक आप लोगों को स्वागत करता हूँ मेरा इस YouTube channel crazy for birds में। आप अगर मेरे चैनल में नए हो तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों, आज का जो वीडियो का टॉपिक है वो है जाम्बो और जायंट फिंच के साथ नॉर्मल zebra finch का क्या डिफरेंस होता है। दोस्तों, zebra finch और जायंट फिंच दोनों ही एक ही प्रजाति का बर्ड है। देखने में भी दोनों एक ही तरह के होता है, लेकिन डिफरेंस है सिर्फ इसका साइज़ का। नॉर्मल zebra finch जो होता है वो साइज़ में थोड़ा सा छोटा होता है जंबो जायंट फिंच है। छोटा जो फिंच होता है नॉर्मल फिंच, उसका उसका साइज़ होता है चार इंच या फिर दस सेंटीमीटर। लेकिन जंबो और जायंट फिंच जो है उसका लंबाई होता है बारह से चौदह सेंटीमीटर और चौड़ा में चौड़ाई में भी ये बर्ड थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा होता है। दोनों ही फिंच में बहुत सारा म्यूटेशन देखा जाता है दोस्तों, लेकिन नॉर्मल zebra finch नेचर में मिलता है और जो जंबो और जायंट फिंच होता है वो नेचर में नहीं मिलता है, वो सिर्फ केज का ही बर्ड है। मतलब जंबो और जायंट फिंच नेचर में नहीं मिलता है, वो सिर्फ केज में ही मिलता है, लेकिन नॉर्मल zebra finch आपको नेचर में मिल जाएगा। नॉर्मल zebra finch का मेन खाना होता है छोटा कंगनी या फिर छोटा मिलेट और उसके साथ थोड़ा सा ब्लैक सीड। लेकिन जंबो और जायंट फिंच जो होता है उसका खाना है छोटा कंगनी के साथ जितने तरीके का मिलेट होता है वो सब कुछ खाता है ये बड़ा बर्ड जंबो जायंट फिंच। इसके साथ कैनरी सीड भी खाता है। और ये जो zebra finch और जंबो जायंट फिंच है दोनों ही लाइव फूड या फिर मिलवर्म या फिर जो एंट का लार्वा लार्वा होता है वो बहुत पसंद करता है। दोनों ही ये चीज़ लाइव फूड बहुत अच्छा तरीके से खाता है। ब्रीडिंग के बात करो तो zebra finch normal zebra finch jumbo giant finch से थोड़ा सा एडवांटेज में रहता है, दोनों ही अच्छा ब्रीड करता है। लेकिन इस मामले में मैं नॉर्मल zebra finch को थोड़ा सा ज़्यादा मार्क्स दूंगा। जंबो फिंच का जो अंडे का साइज़ होता है वो नॉर्मल zebra finch से थोड़ा सा बड़ा होता है और बच्चे का भी जो साइज़ होता है, एक हैच होके जो बच्चा निकलता है उसका साइज़ भी थोड़ा सा बड़ा होता है नॉर्मल फिंच से।
दोनों बर्ड ही अपने अंडे को ठीक तरीके से सेकता है और उससे चूज़ा भी निकलता है और चूज़े को ठीक तरीके से बड़ा भी करता है। लेकिन वही बात, दोनों में सबसे ज़्यादा जो देखने वाला चीज़ है दोनों का साइज़। जंबो और जायंट फिंच बहुत ही बड़ा साइज़ का होता है नॉर्मल zebra finch से। इसलिए जंबो फिंच का जो बच्चा होता है वो जब नेस्ट से निकलता है तभी उसका साइज़ नॉर्मल फिंच से ज़्यादा बड़ा होता है। दोनों का ही जो ब्रीडिंग का एज है, zebra finch का ब्रीडिंग का नॉर्मल एज है आठ महीना और वही जंबो और जायंट फिंच का जो ब्रीडिंग का एज है वो दस से बारह महीना। मैं अपने ब्रीडिंग फार्म में यही चीज़ फॉलो करता हूँ और इससे रिज़ल्ट भी अच्छा आता है दोस्तों। Normal zebra finch और जंबो जाइंट फिंच का मेल फीमेल पहचानने का थ्योरी एक ही होता है। मेल बर्ड का चोंच ज़्यादा लाल होता है और पैर भी ज़्यादा लाल होता है। फीमेल का चोंच और पैर थोड़ा सा फीका होता है। मेल बर्ड जो होता है उसका उसका जो विंग होता है, विंग के नीचे वो रेड कलर के ऊपर सफ़ेद डॉट डॉट रहता है और गले के नीचे ब्लैक और वाइट का स्ट्रैप रहता है या फिर दाग भी आप कह सकते हो, वो रहता है। लेकिन फीमेल बर्ड में वो चीज़ नहीं रहता है। और मेल बर्ड, फिंच का जो मेल बर्ड होता है वो कॉलिंग करता है, फीमेल कॉलिंग नहीं करता है। ब्रीडिंग के लिए ये बर्ड बम्बू का बनाया हुआ नेस्ट, प्लास्टिक का नेस्ट बॉक्स या फिर वुडन नेस्ट बॉक्स ये पसंद करता है। नेस्टिंग मटेरियल में ये बर्ड सूखा हुआ घास या फिर कोकोनट फाइबर दोनों ही बहुत पसंद करता है। zebra finch और जायंट फिंच दोनों का ही अंडे से बच्चा बाहर आने में टाइम लेता है बारह से चौदह दिन और बच्चा नेस्ट से निकलने में टाइम लेता है इक्कीस से तेईस दिन, दोनों का ही सेम होता है। मेरा जितना दूर तक नॉलेज है, zebra finch पाँच से सात साल तक ज़िंदा रहता है। ठीक ठाक खाना मिले तो वो पाँच साल तक ब्रीडिंग अच्छे तरीके से करता है। लेकिन जंबो और जायंट फिंच जो होता है वो तीन से चार साल तक ही अच्छे तरीके से ब्रीडिंग करता है। दोनों में प्राइस का डिफरेंस करें तो नॉर्मल zebra finch का प्राइस थोड़ा सा कम है और जंबो और जायंट फिंच का जो प्राइस है वो उसके म्यूटेशन के ऊपर निर्भर करता है। ये प्राइस इंडिया के या फिर कोई भी देश में अलग-अलग रीजन में अलग-अलग दाम में मिल जाता है। जितना रेयर म्यूटेशन होगा उसका प्राइस उतना ही ज़्यादा होगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और दिन ब दिन मैं ऐसे ही नया और इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आपके सामने आऊँगा। नेक्स्ट वीडियो लेकर जल्दी ही लौटूंगा। तब तक के लिए बाय।